लेडीज और जेंटमें वेलकम तु बॉलीवूद गोशिप शोओ तुड़े आम बाक विधा सैड नियूस नियूस लिंक दिद सल्मान खान एंड बिग बोस सैवन के फिनाले में कुछ ही अफ्के बचे हैं ऐसे में दर्शकों को रोज बड़े से बड़े सर्प्राइज बिन में हैं हाली में कुछार टंडन ने घर में दुबारा एंट्री ले ली है जबकि इस एंट्री से सल्मान खान शायद खुश नहीं है अगर अब वाओं की माने तो सल्मान खान की फेवरेट कंटेस्टन एली अवराम को आज राग एविक कर दिया जाएगा एली अवराम को दूसरे नॉमेनेटिट कंटेस्टन की तुल्मा में कम वोट मिले हैं सल्मान की फेवरेट होने के बाब जूद भी शायद एली शो में नहीं रहे आज राग शो से एली की विदाई शो के सभी विवर्स को हैरत में डाल सकती है जब एली अवराम ने सल्मान खान को कहा कि सल्मान मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तयाद तो सल्मान का जबाब था ये तो 5 साल पहले की कैटरीना कैट एली के लिए बिग बॉस में आना उनके लाइप में एक नया मौड ला सकता है क्योंकि सल्मान शोक हत्म होने के बाद भी अपने कंटेस्टन की मदद करते रहें हागी में उन्होंने जलक दिखलाजा के होस मनिश पॉल के अपोजिट फिल्म मिक्की वाइरस से बॉली वोड में अपना डेब्यूट किया है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है नीचे भी अगरे लाइक बटन को क्लिक करिए अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड सल्मान खान और अली अवरां से रिलेटेड कुछ कहना है कमेंट सेक्टन में अपना कमेंट दे सकते हैं अगर अगर तो सब्सक्राइब चैनल तो बोच्छ अच्छ बोल्यूट इस